स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN lo में। आज हम बात करेंगे Pressure In Fluids के बारे में और जो दूसरा टॉपिक है वो है बायोएनसी। तो दोनों टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे। तो Pressure In Fluids ये क्या है, पहले जान लेते हैं कि जो फ्लूइड्स होते हैं ये होते क्या हैं। फ्लूइड का मतलब होता है हमारा जो कि फ्लो कर सके। सिंपल सा आप इसको समझ सकते हैं, जो कि फ्लो कर सके। अब फ्लो कौन-कौन कर सकता है? कोई भी लिक्विड फ्लो कर सकता है और कोई भी गैस जो है वो फ्लो कर सकती है। यानी कि लिक्विड और जो गैस हैं वो हमारे आते हैं फ्लूइड के अंदर, क्योंकि वो फ्लो कर सकते हैं। अब Pressure In Fluid का क्या मतलब है? देखिए, मान लीजिए आपके पास कोई सॉलिड बॉडी है, ये क्या है, कोई सॉलिड बॉडी है, तो इसका जो वेट होता है वो हमारा एक तरह का दबाव बनाने का काम करता है किसी भी चीज़ के ऊपर, या आप इसको कह लें कि ये एक फोर्स लगाता है, किसके कारण, अपने वेट के कारण। किसी भी चीज़ पर सॉलिड जो है वो अपने वेट के कारण फोर्स लगाता है। लेकिन अगर हम बात करें फ्लूइड्स के अंदर, यानी कि लिक्विड और गैसेस के अंदर, वो तो सॉलिड नहीं होती, तो ये किस तरह से प्रेशर लगाती हैं? तो ये भी जो है, यानी कि फ्लूइड्स भी जो हैं, इनके पास भी जो है प्रेशर ये भी लगाती हैं, क्योंकि इनके पास भी कुछ अपना वेट तो होता ही है। और जिस कंटेनर में ये बंद होती हैं, जैसे कि मान लीजिए एक एग्जांपल ले लें हम, एक सिरिंज का एग्जांपल ले लें इस तरह से, या पिचकारी का आप एग्जांपल ले लें, तो वहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे ये ओपनिंग है और यहाँ पे जो है आप वाटर को या कोई भी लिक्विड है आप इसमें डाल देते हैं। आपने वाटर को इसमें डाल दिया और ये जो है ये इसका हैंडल है। अब इस ओपनिंग को अगर आप यहाँ से बंद कर दें, अपने हैंड से आप बंद कर लें, और इसको जब आप जो है ऊपर से दबाएं, यानी कि इस पे आप फोर्स लगाएं, तो जब आप इस पे फोर्स लगाएंगे तो मॉलिक्यूल जो है वाटर के ये प्रेशर बनाएंगे किस पर, एक तो जो आपने फिंगर लगा रखी है उस पर भी आप महसूस कर सकते हैं। इसी तरह से जो कंटेनर की वाल्स हैं इनके ऊपर भी प्रेशर लगेगा, जो भी हिस्से इस लिक्विड के कॉन्टैक्ट में है सारी जगह प्रेशर लगेगा। तो इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू आप देख सकते हैं कि जो फ्लूइड है यानी कि लिक्विड जो है वो जो है प्रेशर जो है वो भी लगाती हैं, वो भी प्रेशर या किसी भी चीज़ के अंदर हो, बंद हो तो प्रेशर एग्जर्ट करती हैं। जितना भी जो आप उसके ऊपर फोर्स लगाएंगे और उसका जो खुद का जो मास होगा इस कंटेनर के अंदर, तो वो इस प्रेशर को ट्रांसमिट करेंगे सारी डायरेक्शन में, यानी कि कंटेनर ऑफ वाल हो या आपकी फिंगर जिससे आपने दबाया है, हर जगह प्रेशर लगेगा। इसी तरह से दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसके अंदर हम ले लेते हैं गैस को। तो इसके अंदर मान लीजिए गैस है, अब यहाँ पे है गैस और इसी तरह से आप गैस को भी ऊपर से यहाँ से दबाते हैं और मान लीजिए यहाँ पे कोई ओपनिंग हम दे देते हैं इसी तरह से, सेम तरह से, और यहाँ पे फिर हम उसको बंद कर देंगे। जैसे ही आप फोर्स अप्लाई करेंगे तो गैस जो है ये कंप्रेसिबल तो होगी, कुछ अमाउंट में कंप्रेस तो हो जाएगी, यानी कि यहाँ से यहाँ तो आ जाएगा, लेकिन उसके बाद जो है कंप्रेस होती होती ये जो है प्रेशर एग्जर्ट करना स्टार्ट कर देगी जिसके अंदर भी ये इनक्लोज्ड है। तो इसीलिए जो गैस भी है या फिर जो वाटर है या लिक्विड है, ये सभी जो है फोर्स एग्जर्ट करते हैं, या कहें कि फोर्स लगने के कारण जो है प्रेशर एग्जर्ट करते हैं हर जो चीज़ उसके कॉन्टैक्ट में होती है। तो ये हम कह सकते हैं कि जो फ्लूइड्स हैं वो प्रेशर एग्जर्ट करते हैं। इन दोनों एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं, चाहे लिक्विड का ले लीजिए चाहे गैस का ले लीजिए। चलिए नेक्स्ट जो है टॉपिक वो लेते हैं जो कि है बायोएंसी। तो इसको हम समझते हैं कि बायोएंसी है क्या, और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी रहता है ये। तो बायोएंसी को समझते हैं। पहले इसका हम कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं कि जो डेली लाइफ के एग्जाम्पल हैं, वहाँ से आप जो इनको अच्छी तरह से समझ पाएंगे। तो डेली लाइफ एग्जाम्पल्स के अंदर हम ले लेते हैं, देखिए जब भी आप स्विमिंग करते हैं, मान लीजिए आप स्विमिंग जानते हैं, जब पानी में आप जाते हैं तो पानी जो है आपको एक अपवर्ड फोर्स देता है, ये आपको पता है। जब भी आप स्विमिंग करते हैं तो एक अपवर्ड फोर्स मिलती है। या फिर जैसे मान लीजिए कोई कुआं है और कुएं में पानी है और आपने यहाँ पे जो है बकेट इसमें डाली, यानी कि जो बाल्टी है वो आपने इसमें डाली, जैसे ही वो पानी के अंदर होती है तो उसका जो वेट है हमें कम लगता है, हमें जो है लेस वेट उसका लगता है। लेकिन जैसे ही जो है पानी से वो बाहर आती है तो हमें उसका वेट फिर से जो है हैवी लगने लग जाता है। ऐसा क्यों होता है? और उसके बाद अगर हम एग्जांपल लें कि जो बड़े बड़े शिप होते हैं, बड़े बड़े जो जहाज़ होते हैं, जो पानी के जहाज़ हैं, वो पानी पे किस तरह से तैर लेते हैं, जबकि वो आयरन के बने होते हैं और जो है उनके अंदर स्टील का भी पार्ट होते हैं। इस तरह से वो तो डूब जाने चाहिए, लेकिन फिर भी वो तैरते हैं। इसके अलावा बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिनके हम आंसर जो हैं सिर्फ इस टॉपिक से ले सकते हैं, वो है बायोएंसी, यानी कि बायोएंसी से आप इसके आंसर ले सकते हैं। अब इसके अंदर देखिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं, सिंपल सा जो आप घर पे करके देख सकते हैं। आप एक बकेट लीजिए, एक बाल्टी लीजिए, उसके अंदर आप पानी ले लीजिए और एक आप एम्प्टी बोतल ले लीजिए। एम्प्टी बोतल आपने ले ली और एम्प्टी बोतल लेकर आपने उसको अच्छी तरह से बंद कर दिया, खाली है और इसको आपने ढक्कन लगा दिया। अब इस बोतल को जब आप पानी में डालें, आप देखेंगे कि ये जो है ऊपर की तरफ इसके ऊपर कोई फोर्स लग रही होती है, जो ये बोतल होती है, और आपको इसको प्रेस करना पड़ता है ताकि आप इसको पानी के अंदर डुबो सकें। लेकिन जब आप इसको छोड़ते हैं तो ये एकदम से जो है बैकवर्ड जो है जंप करती है। ऐसा क्यों होता है?
अब देखिए ये जो सारी चीज़ें हैं, हमें पता है कि कोई भी चीज़ नीचे क्यों आती है। नीचे आती है वो अपने वेट के कारण, यानी कि वेट कहें तो उसकी ग्रेविटी आ जाती है, जो अर्थ की ग्रेविटी है वही अपनी तरफ खींचती है चीज़ों को। तो पानी के अंदर इस तरह की जो फोर्स है वो ये जो है, हमने बोतल का एग्जांपल लिया तो यहाँ पे क्यों नहीं लगी? क्या आप सोचते हैं कि यहाँ ग्रेविटी एक्ट नहीं कर रही होगी? यहाँ पे ग्रेविटी एक्ट करती है, लेकिन क्या है जो ये अपवर्ड फोर्स होती है, अब ग्रेविटी नीचे की तरफ है, अपवर्ड फोर्स ये ऊपर की तरफ है, ये जो फोर्स है ये ज़्यादा होती है ग्रेविटी से, और ये जो अपवर्ड फोर्स होती है इसको हम बोलते हैं बायूएंट फोर्स, और जो है इसको हम बायूएंसी बोलते हैं। तो ये जो है बायूएंट फोर्स जो है ये एक्ट करती है और ग्रेविटी से ये ज़्यादा होती है, तो इसीलिए जो है ये बोतल जो है ऊपर की तरफ जाती है। अब ये इस तरह से जो ये बिहेवियर है ये होता क्यों है? अब इसके अंदर देखिए बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। सबसे पहले तो आ जाती है किसी भी चीज़ की डेंसिटी, यानी कि ये कितना डेंस है उसकी डेंसिटी आ जाती है। वो हम नेक्स्ट एग्जांपल में अभी देखेंगे कि वो डेंसिटी आ जाती है। अब देखिए जो यहाँ पे हमने देखा कि जो बायोएंट फोर्स है वो अपवर्ड की तरफ एक्ट करती है, और जो अपवर्ड फोर्स होती है जो वाटर के द्वारा लगाई गई है किसके ऊपर, बोतल के ऊपर, इसको हम अपथ्रस्ट भी बोलते हैं और बायोएंट फोर्स भी बोलते हैं। आप या तो इसको अपथ्रस्ट बोल लीजिए, अपथ्रस्ट यानी कि ऊपर की तरफ उसने उसके ऊपर फोर्स लगाई है जो, या फिर बायोएंट फोर्स, आप इसको कुछ भी बोल सकते हैं। तो कभी भी कोई भी जो चीज़ है पानी में जाती है तो उसके ऊपर ये फोर्स हमेशा लगती ही लगती है। और ये जो मैग्नीट्यूड होता है इस बायोएंट फोर्स का, ये किस चीज़ पे डिपेंड करता है कि जो डेंसिटी ऑफ फ्लूइड है, यानी कि ये हमने वाटर लिया, अलग कोई फ्लूइड लेंगे तो अलग तरह की बायोएंट फोर्स लगेगी, तो इस तरह से इसके ऊपर वो डिपेंड करती है। चलिए इसके अंदर एक एग्जांपल लेते हैं कि जो हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं, जो ऑब्जेक्ट्स हैं मान लीजिए बड़े-बड़े जो जहाज़ हैं या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट्स आप ले लीजिए, वो हमारे फ्लोट किस तरह से करते हैं वाटर के ऊपर या फिर वो डूबते क्यों हैं, इसके बारे में देख लेते हैं। तो अब इसके लिए आप एग्जांपल ले लीजिए, हम ले लेते हैं एक जो है इस तरह का कंटेनर ले लेते हैं, इस तरह का एक कंटेनर या बीकर ले लीजिए और इसके अंदर आपने ले लिया वाटर। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं पानी, तो इसके अंदर क्या है, वाटर है। अब क्या करें आप, एक जो है लोहे की कील ले लीजिए। लोहे की कील को जब आप यहाँ पे रखेंगे, इसके अंदर यहाँ पे इसके सरफेस पे डालेंगे तो ये जो है डूब जाएगी।
ये क्यों हुआ? क्योंकि जो लोहे की कील का वेट था वो ज़्यादा था और जो अपवर्ड फोर्स थी, यानी कि जिसको हम बी से अगर हम बोलें कि बायोएंसी फोर्स थी अपवर्ड की तरफ, वो कम थी। वेट ज़्यादा था, बायोएंसी फोर्स कम थी, तो वो डूब जाएगा। लेकिन इसी की जगह अगर हम एक कोई हल्की चीज़ ले लें, यानी कि कोई कोर्क ले लें या फिर कोई ढक्कन ले लें या इस तरह की कोई चीज़ ले लें हल्की, और यहाँ पे अगर हम रखें उसको तो वो डूबती नहीं है, वो फ्लोट करने लग जाती है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसका जो वेट कम है लेकिन बायोएंट फोर्स ज़्यादा है, बायोएंसी फोर्स ज़्यादा है, तो इसलिए वो जो है उसके ऊपर फ्लोट करती है। अब इसके अंदर देखिए, ये जो चीज़ें हैं दोनों ही हमने एग्जाम्पल लिए, एक कील का या फिर एक कोई भी हल्का सा हमने कॉर्क ले लिया। तो एक कॉर्क का एग्जाम्पल लिया, एक हमने आयरन नेल का एग्जाम्पल लिया। तो हमने देखा आयरन नेल तो डूब जाती है, लेकिन जो कॉर्क है वो जो है ऊपर तैरता है। अब ये क्यों होता है? ये होता है इनकी डेंसिटी के डिफरेंस के कारण। तो डेंसिटी के डिफरेंस के कारण ये होता है। डेंसिटी क्या होती है? Mass by volume, mass per unit volume आप इसको बोल सकते हैं। अब जो डेंसिटी है कॉर्क की, अगर हम कॉर्क की डेंसिटी की बात करें, ये काफ़ी कम डेंसिटी होती है, लेस डेंसिटी होती है किसके कंपैरिजन में? वाटर की डेंसिटी से, तो इसीलिए ये इसके ऊपर तैरता है। लेकिन अगर हम आयरन नेल की बात करें तो इसकी जो डेंसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा होती है किससे? वाटर से, तो इसलिए ये इसमें डूब जाती है। तो इस तरह से जो डेंसिटी है आप देख सकते हैं कि डेंसिटी डिफरेंस के कारण ही चीज़ें तैरती हैं। और इसलिए जो ऑब्जेक्ट होते हैं जिनकी डेंसिटी कम होती है, जैसे यहाँ पे कॉर्क है, वो फ्लोट करते हैं लिक्विड के ऊपर, और जिनकी डेंसिटी ज़्यादा होती है वो डूब जाते हैं लिक्विड के अंदर। तो ये था हमारा बायोएंसी ऑब्जेक्ट्स के बारे में कि वो क्यों तैरते हैं और जो प्रेशर इन फ्लूइड्स है वो क्या होता है। Thank you ये वीडियो देखने के लिए, और ज़्यादा वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN lo पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।